हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का yuvashakti GK quiz में। तो फ्रेंड आज जो है कि बिहार SSC cgl के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर 12 लेके आए हुए हैं, क्योंकि इससे पहले हम सभी 11 प्रैक्टिस सेट कंप्लीट कर चुके थे, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सामान्य ज्ञान का प्रैक्टिस सेट है, अगर इन सेट को सॉल्व नहीं किए जरूर कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सारा प्लेलिस्ट में ऐड कर दिए तो वहां से जाके आप सभी सारा कवर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जो चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करने बाद घंटे को प्रेस कर लीजिएगा फ्रेंड, ताकि बिहार SSC cgl से संबंधित जो भी वीडियो है इसका नोटिस सबसे पहले प्राप्त हो सके। आइए फर्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन ये बन रहे फ्रेंड कि ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा अनुवांशिकी के रूप से समान व्यक्ति को बनाया जा सकता है डैश कहलाता है। अगर इन सेट में किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हर क्वेश्चन के लिए फ्रेंड 5 से 7 सेकंड का समय आपको दिया जाएगा। चलिए बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। देखिए जितने क्वेश्चन है वो सारे टॉप लेवल का प्रश्न लिया गया आज की सेट में। कंप्लीट जरूर सेट को सॉल्व कीजिएगा और लास्ट में आपसे कमेंट करके बताइए कितने क्वेश्चन को सही कर पा रहे हैं आप सभी। तो राइट आंसर ऑप्शन में भेजेंगे क्लोनिंग कहा जाता है, याद रखिएगा आप सभी। तो इसे हम सभी क्या कहते हैं फ्रेंड, क्लोनिंग कहते हैं। ऑप्शन में बी राइट आंसर है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसकी सबसे बड़ी उपलब्धि थी? राइट आंसर ऑप्शन में सी हो जाएंगे राजा राम मोहन राय की थी फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो किसकी थी? राजा राम मोहन राय की थी। Option number C right answer रहेंगे फ्रेंड। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे कि निम्नलिखित में से कौन सी एक मिश्र धातु नहीं है? इनमें से कौन सी एक मिश्र धातु नहीं है फ्रेंड? चलिए बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आएगा। इनमें से कौन सी एक मिश्र धातु नहीं है? तो ऑप्शन में सी राइट आंसर है चांदी। देखिए चांदी मिश्र धातु नहीं है, ध्यान रखिएगा आप सभी। और ये जो है कि विद्युत का सबसे अच्छा चालक भी है, याद रखिएगा आप सभी। सोल्डर, कांसा और पीतल ये सभी क्या होता है, मिश्र धातु होता है। अगला क्वेश्चन है कि जीव मंडल से प्राप्त संसाधन और जीवन जैसे मानव, वनस्पतियां और जीव, मत्स्य, पशुधन आदि को डैश कहा जाता है। तो इसे हम सभी जैविक संसाधन कहते हैं फ्रेंड। तो क्या कहते हैं इसे? जैविक संसाधन कहते हैं। ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। आइए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन ये बन रहा कि रबी फसलें डैश में बोई जाती है। तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे अक्टूबर से नवंबर में बोई जाती है रबी फसल को। देखिए रबी फसल के अंतर्गत क्या आते हैं? गेहूं, चना, मटर, सरसों, ये सभी क्या है, रबी फसल के अंतर्गत आते हैं। तो अक्टूबर से नवंबर के समय में बोया जाता है और इसे काटा कब जाता है?
फरवरी और मार्च के समय में काट लिया जाता है फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी। और खरीफ फसल को मई जून के समय में बोया जाता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। खरीफ फसल को मई जून के समय में बोया जाता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। और अक्टूबर नवंबर के समथिंग में काट लिया जाता है और उसके बाद तुरंत रबी फसल का बुआई होता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, डैश का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार के अवसर उत्पन्न करना है। राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम का ये उद्देश्य होता है फ्रेंड, ध्यान रखिएगा। तो ग्रामीण रोजगार सृजन का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार का अवसर उत्पन्न करना होता है। ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है कि प्लासी की लड़ाई वर्ष डैश में लड़ी गई थी। देखिए फ्रेंड, आपको बताना चाहते हैं जो भी एप्लीकेशन से जुड़े हुए हैं और क्लासेस कर रहे हैं और जो अभी तक नहीं जुड़े, जुड़ जाइएगा एप्लीकेशन से, वहां आपको कंप्लीट तैयारी करवाया जाएगा। अभी जो है कि आपको मैथ्स का क्लास दिया जा रहा है और हमें उम्मीद है कि आपसे बेहतर तरीके से कवर कर पा रहे होंगे। और जो भी नोट्स है वो नोट्स दिया गया है और जो अभी तक मैं आपको ई बुक दे चुके हैं उसे कृपया करके आप सभी पढ़ते रहिए, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट ई बुक है और जल्द ही इसका दूसरा वर्जन आने वाला है बुक का। तो अभी जो है कि आपको दो से तीन बुक अवेलेबल करवा दी है, प्लस में जितना पीडीएफ है वो पीडीएफ अवेलेबल है एप्लीकेशन का, और हैंडराइटिंग नोट्स जितना है वो सारा नोट्स आपको दे चुके हैं। और क्लास में अभी मैथ्स का क्लास आपको दिया जा रहा है और ये अभी आपको रेगुलर दिया जाएगा। तो जो अभी तक जुड़े नहीं है और तैयारी शुरू नहीं की, जरूर कर लीजिए फ्रेंड, क्योंकि जो मौका भी मिला है वो मौका फिर आपको नहीं मिलेगा। तो जो भी जुड़ना चाहते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिनिमम फी में आपको कंप्लीट तैयारी करवाया जाएगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो आज ही जाइए आप सभी एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, अन्यथा प्ले स्टोर से yuvashakti GK quiz सर्च करके आप सभी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके क्लास से जुड़ सकते हैं। चलिए बताएंगे प्लासी की लड़ाई वर्ष डैश में लड़ी गई थी। तो right answer option number D हो जाएंगे, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी की लड़ाई हुई थी फ्रेंड, ध्यान रखिएगा। और सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध हुआ था, ध्यान रखिएगा। सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध हुआ था। ये दोनों युद्ध मोस्ट इंपॉर्टेंट और करीब करीब ये क्वेश्चन पूछे ही लिया जाता है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो है कि आ, ये युद्ध होने के बाद अंग्रेजों का भारत पे उसका नेतृत्व हो गया था, यानी कि कब्जा हो गया था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, शंकर अंतर्राष्ट्रीय गुड़िया संग्रहालय डैश में स्थित है। तो ये स्थित है फ्रेंड नई दिल्ली में। तो कहाँ पे स्थित है शंकर अंतर्राष्ट्रीय गुड़िया संग्रहालय? तो नई दिल्ली में स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि डैश ने सौर मंडल की खोज की। तो आप सभी को बताऊंगे कि सौर मंडल की जो खोज की थी वो कॉपरनिकस ने की थी, ध्यान रखिएगा। देखिए एप्लीकेशन पे जो क्लास हो रहा है वहां पे आपको एमसीक्यू क्लास दिया जा रहा है, प्लस में थ्योरी क्लास भी दिया जा रहा है, ताकि आपका डाउट बेहतर तरीके से क्लियर हो सके और टू द पॉइंट आपको वहां सारा चीज आपको दिया जा रहा है, क्योंकि ज्यादा कुछ पढ़ने से कुछ नहीं होता है। टू द पॉइंट को पढ़िए जो आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वो सारा मटेरियल आपको दिया जा रहा है एप्लीकेशन पे। डैश ने सौर मंडल की खोज की थी।
तो कॉपरनिकस के द्वारा किया गया था, ध्यान रखिएगा आप सभी, क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, पौधे में जल परिवहन के लिए डैश उत्तरदायी है। Right answer option number D हो जाएंगे फ्रेंड जाइलम। देखिए जाइलम जो है फ्रेंड ये क्या होता है, पौधे में जल परिवहन के लिए उत्तरदायित्व होता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड, अगला क्वेश्चन ये बन रही कि डैश 1948 की भारतीय राष्ट्रीय फील्ड हॉकी टीम के कप्तान थे जिन्होंने ओलंपिक में पहला स्वर्ण पदक जीता। तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे किशन लाल ने जीता था फ्रेंड, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा था कि 1948 की भारतीय राष्ट्रीय फील्ड हॉकी टीम के कप्तान कौन थे जिन्होंने ओलंपिक में पहला स्वर्ण पदक जीता था, तो वो किशन लाल थे, ध्यान रखिएगा आप सभी। ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है कि निर्वाचन आयोग के प्रमुख को डैश द्वारा नियुक्त किया जाता है। राइट आंसर ऑप्शन में डिजाएंगे भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है फ्रेंड, याद रखिएगा आप सभी। तो निर्वाचन आयोग के प्रमुख को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है, तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। ये भारत का सबसे ऊंचा पद है, ध्यान रखिएगा राष्ट्रपति का, और ये प्रधान होता है किसी भी देश का। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि द पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर पुस्तक डैश द्वारा लिखी गई। तो ये पुस्तक जो लिखी गई फ्रेंड वो शशि थरूर के द्वारा लिखी गई है, ध्यान रखिएगा आप सभी। किसके द्वारा लिखी गई है? शशि थरूर द्वारा। द पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर पुस्तक लिखी गई है शशि थरूर के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, चुनाव आयोग के मुख्य कर्तव्यों में से एक क्या नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन में डिवीजन है स्थानीय चुनावों का संचालन करना। यह है जो फ्रेंड वो चुनाव आयोग के प्रमुख कर्तव्यों में से शामिल नहीं है, ध्यान रखिएगा आप सभी, कर्तव्य नहीं है। जबकि क्या क्या है चुनाव आयोग का मुख्य कर्तव्य? चुनाव पर नियंत्रण एवं संचालन करना, चुनाव का पर्यवेक्षण करना, प्रत्यक्ष चुनाव कराना, ये सभी है चुनाव आयोग का मुख्य कार्य। अगला क्वेश्चन है कि भारत के प्रसिद्ध शहनाई वादक डैश हैं। तो आप सबको पता होगा कि भारत का प्रसिद्ध शहनाई वादक जो है वो बिस्मिल्लाह खान है, ध्यान रखिएगा आप सभी, ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, मूत्रीय प्रणाली का हिस्सा क्या नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे श्वसन नली नहीं है फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी, ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संगीतकार डैश ने अकादमी पुरस्कार जीता है। तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे ए आर रहमान ने फ्रेंड जीता है, ध्यान रखिएगा अकादमी पुरस्कार, जो कि भारतीय संगीतकार हैं। अगला क्वेश्चन है कि विश्व का सर्वोच्च युद्ध क्षेत्र है, तो कौन सा विश्व का सर्वोच्च युद्ध क्षेत्र है?
तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे सियाचिन ग्लेशियर। ध्यान रखिएगा आप सभी, सियाचिन ग्लेशियर जो है फ्रेंड ये विश्व का क्या है, सर्वोच्च युद्ध क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन है कि डैश एक वैश्विक कार्यक्रम में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय जिम्नास्टिक थी। राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे दीपिका कर्मकार थी। ध्यान रखिएगा आप सभी, option number D right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड कि सोने का आणविक सूत्र डैश है। तो सोने का आणविक सूत्र क्या होता है, ए यू होता है। तो याद रखिएगा आप सभी, सोने का आणविक सूत्र क्या होता है, ए यू। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि स्पर्श के कारण पौधे में दिशात्मक विकास गति को डैश कहा जाता है। स्पर्श रूपांतरण कहते हैं। ध्यान रखिएगा आप सभी, ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, महानदी और गोदावरी के डेल्टा डैश मृदा से समृद्ध है। तो आप सभी को पता होंगे कि महानदी हो गया, गोदावरी हो गया, आपका गंगा नदी हो गया, कृष्णा नदी हो गया, ये सभी क्या करता है, डेल्टा का निर्माण करता है। ध्यान रखिएगा। जबकि आपका ताप्ती हो गया, नर्मदा हो गया, ये सभी क्या करता है, तो वो एस्चुरी बनाती है। ध्यान रखिएगा आप सभी। तो क्वेश्चन क्या कहा गया हमसे कि महानदी और गोदावरी के डेल्टा डैश मृदा में समृद्ध हैं। तो इसका right answer option number D हो जाएंगे, जलोढ़ मृदा में है। ध्यान रखिएगा आप सभी, ये सभी जलोढ़ मृदा में समृद्ध हैं, जो कि धान गेहूं की खेती के लिए उपयोगी मिट्टी माना जाता है। कपास की खेती के लिए काली मिट्टी को उपयोगी माना जाता है, ध्यान रखिएगा, जो कि आपको मध्य प्रदेश का कुछ क्षेत्र, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र का कुछ क्षेत्र, ये सभी में आपको काली मिट्टी देखने के लिए मिल जाएगा। और जलोढ़ मिट्टी जो है ये उत्तरी भारत में आपको ज़्यादातर देखने के लिए मिलेगा। महानदी और गोदावरी और गंगा ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ध्यान रखिएगा आप सभी। जबकि नर्मदा हो गया, ताप्ती हो गया, माही नदी हो गया, ये सभी खंबात की खाड़ी यानी कि अरब की खाड़ी में गिरती है। अगला क्वेश्चन है कि डैश रक्त समूह वाले व्यक्ति को एक सार्वभौमिक रक्त दानकर्ता माना जाता है। तो right answer option number A हो जाएंगे, ओ नेगेटिव को माना जाता है, ध्यान रखिएगा। ओ नेगेटिव को क्या माना जाता है, सार्वभौमिक रक्तदानकर्ता माना जाता है। ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? आपको पता होना चाहिए कि योजना आयोग की स्थापना जो हुई थी वो 1950 में की गई थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। और उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक पहली बार योजना चली थी, यानी कि प्रथम योजना चली थी, ध्यान रखिएगा। और फाइनली जो कि फ्रेंड दो हज़ार पंद्रह में 2015 में इसका नाम चेंज करके क्या किया गया, नीति आयोग रख दिया गया, ध्यान रखिएगा आप सभी। देखिए पर योजना आयोग का अध्यक्ष जो होता है वो प्रधानमंत्री होता है और पहला अध्यक्ष कौन था, पंडित जवाहरलाल नेहरू था। अगला क्वेश्चन है कि स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली में डैश शामिल नहीं है।
राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे, ग्राम समिति शामिल नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। शामिल क्या क्या होता है? तो पंचायत समिति होता है, ग्राम पंचायत शामिल होता है और जिला परिषद होता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि संयुक्त राज्य अमेरिका ने डैश में एक लोकतांत्रिक संविधान को अपनाया। तो कब अपनाया था लोकतांत्रिक संविधान को संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए ने? तो ये अपनाया था उन्नीस सौ सतासी में। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में संयुक्त राज्य अमेरिका ने एक लोकतांत्रिक संविधान को अपनाया था। देखिए भारत का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सबसे कठोर पदार्थ है? तो फ्रेंड आप सबको बताऊंगा कि सबसे कठोर पदार्थ जो है वो क्या है? आपका हीरा है, ध्यान रखिएगा। हीरा सबसे कठोर पदार्थ है। और सबसे नरम क्या है? तो ग्रेफाइट सबसे नरम होता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारत में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी डैश की दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है। तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो है फ्रेंड ये किसकी प्रतिमा है जो दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है? तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे, सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है, ध्यान रखिएगा, जो कि गुजरात में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि बेगम हजरत महल भारत के निम्नलिखित में से किस विद्रोह से संबंधित है? तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए कि बेगम हजरत महल ने लखनऊ से नेतृत्व कर रहा था। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए कि बेगम हजरत महल जो है ये लखनऊ से नेतृत्व कर रहा था और ये सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन से संबंधित है। Option number D right answer है। देखिए इस विद्रोह की शुरुआत जो हुई थी फ्रेंड वो 10 मई को मेरठ से हुई थी, ध्यान रखिएगा। और ये दिल्ली तक फैला था और उस समय दिल्ली का शासक जो था वो कौन था? बहादुर शाह जफर था। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम डैश में पारित किया गया था। तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे 2005 में किया गया था। तो याद रखिएगा राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित किया गया था? 2005 में। और इसी समय में बंगाल विभाजन भी हुआ था लॉर्ड कर्जन के समय में, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है कि उस प्रसिद्ध भारतीय क्रिकेटर का नाम बताइए जिसने a century is not in पुस्तक लिखी। तो देखिए ये पुस्तक जो लिखी गई है सौरभ गांगुली के द्वारा लिखी गई है, फ्रेंड ध्यान रखिएगा आप सभी। ऑप्शन में डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि डैश ने मिस वर्ल्ड 2017 का खिताब जीता था। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए कि मिस वर्ल्ड 2017 का खिताब जो जीता था वो मानुषी छिल्लर के द्वारा जीता गया था, ध्यान रखिएगा। Option number C right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन है कि डैश एक नृत्य रूप है जो कला में हिंदू और मुस्लिम प्रतिभा के एक अद्वितीय संश्लेषण का प्रतिनिधित्व करता है। Right answer option number ये हो जाएंगे कथक है, ध्यान रखिएगा। कथक जो है उत्तर भारत का एक शास्त्रीय नृत्य है। ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे, कह सकते हैं तो उत्तर प्रदेश का है। मणिपुरी मणिपुर का है, उड़ीसी उड़ीसा का है और कथकली जो है ये आपका केरल का है। अगला क्वेश्चन है कि सबसे छोटा जीवित पक्षी है। ए राइट आंसर है हेमिंग बर्ड है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि उड़ीसा की सबसे बड़ी खारे पानी की झील डैश है। तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे चिल्का झील। फ्रेंड चिल्का झील जो है ये उड़ीसा की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि भारत में 500 और 1000 के मुद्रा नोट को किस वर्ष में अमान्य घोषित किया गया था? यानी कि 500 और 1000 के नोट को बंद कर दिया गया था और 500 का नया नोट जारी किया गया, पर 1000 रुपया के स्थान पर 2000 नोट को जारी किया गया था। तो ये 2016 में बंद किया गया था, अमान्य घोषित किया गया था। सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है एम आई जी इक्कीस उड़ाने वाली पहली भारतीय सॉरी पहली महिला भारतीय वायुसेना अधिकारी डैश है। तो एम आई जी ट्वेंटी वन उड़ाने वाली पहली महिला भारतीय वायुसेना अधिकारी जो थी वो अवनी चतुर्वेदी थी। Option number D right answer रहेंगे, अवनी चतुर्वेदी। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन बहुकोशीय जीव नहीं है? राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे अमीबा। अमीबा जो है फ्रेंड ये बहुकोशीय जीव नहीं है, ध्यान रखिएगा आप सभी। जबकि बिल्ली, मनुष्य, घोड़ा ये सभी क्या है, बहुकोशीय जीव हैं। अगला क्वेश्चन है कि तराइन के युद्ध में ग्यारह सौ बिरानवे में पृथ्वीराज चौहान डैश किसके हाथों पराजित किए गए थे? तो देखिए तराइन का दूसरा युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में और इस समय जो है कि पृथ्वीराज चौहान का हार हुआ था महमूद गौरी के हाथों से, ध्यान रखिएगा। देखिए तराइन का पहला युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था। इस युद्ध में क्या हुआ था, महमूद गौरी हार गए थे किससे, पृथ्वीराज चौहान के, और अगले दूसरे वर्ष युद्ध हुआ ग्यारह सौ बिरानवे में और इस बार क्या हुआ था, पृथ्वीराज चौहान हार गए थे किससे, महमूद गौरी से, क्योंकि पृथ्वीराज चौहान को धोखा दिया गया था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, किस राज्य में सबसे बड़ी तटरेखा है? तो राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे गुजरात। देखिए गुजरात की सबसे बड़ी तटरेखा है और उसके बाद जो है फ्रेंड वो आंध्र प्रदेश की है, आंध्र प्रदेश की है। उसके बाद सबसे छोटा जो है वो गोवा का है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रथम विश्व युद्ध में अपने प्राण निछावर करने वाले भारतीय सैनिकों की याद में बनाए गए अखिल भारतीय युद्ध स्मारक को आज डैश के नाम से जाना जाता है। तो सबसे पहले आप सब यहाँ याद रखिएगा कि प्रथम युद्ध की जो शुरुआत हुई थी फ्रेंड वो उन्नीस सौ चौदह में शुरू किया गया था, ध्यान रखिएगा, और ये उन्नीस सौ अठारह तक चला था।
और इसमें जो है कि बहुत सारे सैनिक भारतीय मारे गए थे और इसी के याद में जो है फ्रेंड एक स्मारक बनाया गया था जिसका नाम क्या था? India Gate. Option number D right answer है, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो कौन गेट बनाया गया था? तो इंडिया गेट बनाया गया था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि कौन सी हिंदी फिल्म भारत के स्वतंत्र होने के बाद पहली ओलंपिक स्वर्ण जीतने वाली भारतीय हॉकी टीम पर आधारित है? तो ये फिल्म का नाम है Chak De India. Option में डी राइट आंसर रहेंगे। चक दे इंडिया फिल्म बनाई गई थी। अगला क्वेश्चन है, स्ट्रेट फ्रॉम द हाइट पुस्तक के लेखक की पहचान कीजिए। स्ट्रेट फ्रॉम द हाइट पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? कपिल देव के द्वारा लिखी गई है फ्रेंड, बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है कि किस देश ने सदी के बाद से सार्वभौमिक मताधिकार दिया? तो ये दिया गया है न्यूजीलैंड देश के द्वारा। Option number D right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन है कि दूध की कमी के लिए जिम्मेदार हार्मोन डैश है। तो इस हार्मोन को हम सभी ऑक्सीटोसिन कहते हैं। तो दूध की कमी के लिए जिम्मेदार हार्मोन कौन सा है? ऑक्सीटोसिन। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि टिड्डे के कान डैश के पास स्थित होते हैं। टिड्डी जो हम सभी कहते हैं इसके कान जो है ये किसके पास स्थित होते हैं? तो बी राइट आंसर है, देखिए पैर के पास स्थित होते हैं टिड्डे के कान। अगला क्वेश्चन है, मूत्रोत्सर्ग मूत्राशय डैश द्वारा मूत्र को शरीर के बाहर त्यागने की प्रक्रिया है। तो इस प्रक्रिया को हम सभी मूत्र मार्ग कहते हैं। बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अपोहन में डैश का उपयोग शामिल है। कृत्रिम वृक्क शामिल है। सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि रक्त में किन कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण रक्त का थक्का बनता है? तो बी राइट आंसर है प्लेटलेट्स की उपस्थिति के कारण जो है फ्रेंड ये क्या होता है? थक्का बनता है। ध्यान रखिएगा आप सभी रक्त में। अगला क्वेश्चन है कि पोषण के स्वपोषी मोड की आवश्यकता होती है। तो इसे हम सभी क्लोरोफिल और ऑक्सीजन कहते हैं। तो पोषण के स्वपोषी मोड की आवश्यकता होती है क्योंकि क्लोरोफिल और ऑक्सीजन होती है friend. Option number D right answer रहेंगे। तो चलिए आज कितना ही, आज की सेट में हमसे कुल 50 क्वेश्चन कवर किए। आज के सेट कैसा लगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज के सेट अच्छा लगा, हेल्पफुल हो तो क्लास को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। और 50 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन को आपसे एक्यूरेट सही किए हैं अपना स्कोर जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और जो क्लास से ज्वाइन नहीं किए जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि अभी ऑफर चल रहा है आपके लिए।
तो अगर आप सभी कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं, सक्सेस पाना चाहते हैं, जो आप सपना देखे हुए से साकार करना चाहते हैं, तो आज ही क्लास से आप सभी ज्वाइन कीजिए। कंप्लीट आपको तैयारी करवाया जाएगा, टू the point आपको सारा चीज़ दिया जाएगा जो आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है फ्रेंड। तो जाइए एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और आप सभी क्लास में ज्वाइन होकर क्लास करना आप सभी शुरू कीजिए फ्रेंड। फ्रेंड वीडियो को लाइक करके आप सभी शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा आप सभी। जय हिंद।